चंडीगढ़ से, जहां पर हरियाणा कैबिनेट की आज अहम बैठक है। बड़ी खबर आपको बता दें, शाम 4 बजे सीएम की अध्यक्षता में ये बैठक होगी। काफी अहम ये बैठक मानी जा रही है। बड़ी खबर आपको हम बता दें विधानसभा सत्र को लेकर, क्योंकि इस बैठक में चर्चा हो सकती है। बड़ी और अहम खबर आपको हम बता दें, विधानसभा सत्र को लेकर इस बैठक में चर्चा हो सकती है, कई अहम फैसलों पर मुहर भी लग सकती है। तो बड़ी और अहम खबर आपको हम ये बता दें, हरियाणा कैबिनेट की अहम बैठक आज होगी और cm manohar lal इस बैठक की अध्यक्षता करेंगे। शाम 4 बजे सीएम की अध्यक्षता में ये बैठक होगी। शाम 4 बजे सीएम की अध्यक्षता में ये बैठक होगी। विधानसभा सत्र को लेकर इस बैठक में चर्चा हो सकती है। इसी खबर पर अधिक जानकारी के साथ संवाददाता पूजा वर्मा हमारे साथ जुड़ चुके हैं। पूजा वर्मा, बैठक को लेकर आपसे और जानकारी लेना चाहेंगे। इसके अलावा कौन से वो फैसले होंगे जिन पर मुहर लग सकती है?
बिल्कुल दीपशिखा, बताना चाहूंगी कि हरियाणा कैबिनेट की आज बैठक है और ये भी हो सकता है कि आज जो विधानसभा चुनावों से पहले जो एक बैठक है ये आखिरी बैठक हो सकती है, जिसमें जो है विधानसभा जो सत्र आने वाला है आने अगस्त के महीने में, हालांकि अभी डेट सुनिश्चित नहीं करी है, तो हो सकता है कि आज वो डेट सुनिश्चित की जा सकती है, जिसका लंबे समय से इंतजार था कि आज जो है सत्र की डेट भी जो है की जा सकती है, फैसला किया जा सकता है। इसके अलावा जो भी अहम मुद्दे जो पिछले कैबिनेट में रह गए थे, जिसमें अंबाला नगर निगम के कुछ मुद्दे थे और कई विकास के ऐसे मुद्दे थे, उन सब चीजों को लेकर भी जो है इसमें बैठक हो सकती है। इसके अलावा एक एजेंडे को छोड़कर बाकी जो है जिस तरह से डी नोटिफाई करनी थी कुछ जमीनें, उनको लेकर भी आज इस बैठक में चर्चा हो सकती है। जी दीपशिखा।
जी पूजा वर्मा, इसके अलावा आपसे ये भी जानना चाहेंगे कितने बजे बैठक शुरू होगी और कितने बजे तक ये चलेगी, क्योंकि फैसले जो हैं काफी अहम हैं जिन पर चर्चा होगी। क्या विधानसभा चुनावों को मद्देनजर भी कोई योजना या फिर किसी सौगात पर बात भी हो सकती है क्या?
बिल्कुल दीपशिखा, करीब 4 बजे ये हरियाणा सचिवालय में बैठक होगी। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर की अध्यक्षता में ये बैठक होगी, क्योंकि मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के आज सुबह से कार्यक्रम है, इस वजह से जो है इसका टाइम 4 बजे रखा गया है। और यह जो इसमें रणनीति तैयार करनी है कि जिस तरह से जो लंबित पड़े कई ऐसे विकास कार्य है उन पर भी चर्चा होगी, क्योंकि विधानसभा चुनावों से पहले पहले जो एक टारगेट सरकार का था उसे अचीव करना बेहद ही महत्वपूर्ण है। तो इसी को देखते हुए जो है इस कैबिनेट बैठक में चर्चा होगी और हर जो है मंत्री से उनके विभाग के जो लंबित पड़े कार्य है या जो काम जो योजनाएं थी, खास करके जो स्कीम्स थी वो कितनी पूरी हुई है उसका भी एक लेखा जोखा दिया जाएगा कि कितनी पूरी हो चुकी है और कितनी स्कीम्स जो है अभी लागू करनी रहती है और जल्द से जल्द उन्हें लागू करने के लिए जो है फैसला भी लिया जाएगा, क्योंकि चुनाव आने वाले हैं। ऐसे में पहले जो विकास कार्य रहते हैं उन्हें पूरा करने को लेकर कोई फैसला लिया जा सकता है।
पूजा वर्मा, शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। तो आपको बता दें कि हरियाणा कैबिनेट की अहम बैठक आज होगी और पिछली कैबिनेट की बैठक में जो फैसले रह गए थे उन पर आज मुहर लग सकती है। शाम 4 बजे सीएम की अध्यक्षता में ये बैठक होगी। कैबिनेट के तमाम मंत्री इस बैठक में मौजूद रहेंगे।